So hey you what is up guys, तो कैसे हैं आप लोग। सो गाइस, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो आपके पीटीटी 2022 के जो लास्ट काउंसलिंग चल रही है आपकी, ठीक है, तो उसकी लास्ट डेट है, आपको पता है, यहाँ पर स्क्रीन पर आप देख सकते हो सात तारीख लास्ट डेट है, ठीक है, जो कि आज है। तो आज आपकी जो कॉलेज चॉइस है, ठीक है, तो जो न्यू न्यू सीटों की कॉलेज चॉइस है तो वो आप देख सकते हो स्क्रीन पर यहाँ पर, ठीक है, जो खाली थी, ठीक है, जो खाली कॉलेजों की सीट की कॉलेज लिस्ट यहाँ पर मिल जाएगी। और उसके बाद में आपको यहाँ पे फिल चॉइस फिल भर लेनी है, मतलब मतलब फिल कर लेनी है कॉलेज चॉइस, फिर उसके बाद में अपडेट कर लेनी है, फिर उसके बाद में लॉक रीप्रिंट। तो आज लास्ट डेट है, ठीक है, जो आपकी कॉलेज चॉइस वगैरह का रीप्रिंट वगैरह का, ठीक है। उसके बाद में आठ तारीख को जो है आपको ये हो जाएगा अलॉटमेंट लेटर आपका आठ तारीख को जारी होगा, ठीक है। उसके बाद में आठ से नौ तारीख को, नौ तारीख से बारह तारीख के बीच में आपको जो कि बाईस हज़ार फीस जमा करानी होगी। उसके बाद में आपको नौ से तेरह के बीच में जो आपका है वो है रिपोर्टिंग। तो कॉलेज में रिपोर्टिंग ज़रूर करवाना, अगर रिपोर्टिंग आप नहीं करवाओगे तो इस स्थिति में आपका जो है एडमिशन कैंसिल मान लिया जाएगा। और साथ में यदि काफ़ी सारे स्टूडेंटों की दिक्कत ये आ रही है कि भाई उनके जब फिल कॉलेज चॉइस करते हो तो उनके रोल नंबर गलत बता रहे हैं, ठीक है, काफ़ी सारे स्टूडेंटों के, जैसे कि किसी स्टूडेंट ने, एक सेकंड में आपको बता देता हूँ किसने किया था, ठीक है। तो यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख सकते हो, ये किसी स्टूडेंट ने भेजा, भेजा था, उसके बाद में उसका roll number did not found और रोल नंबर बिल्कुल सही है, ठीक है। आपको रिजल्ट वगैरह भी आप देख सकते हो, उसमें आप देख पा रहे होंगे आपके रिजल्ट के टाइम पे, पर इसमें डालने पर आपको गलत आ रहा है। तो इस स्थिति में आपको करना क्या है वो भी मैं बता देता हूँ, क्योंकि आज लास्ट डेट है। तो आपको सिंपली जो पीटीटी की ऑफिशियल वेबसाइट है तो उसमें हेल्पलाइन नंबर है, तो हेल्पलाइन नंबर पे आपको जाके कॉल कर लेनी है, ताकि वो आपके जो गड़बड़ आ रही है तो वो सही कर देंगे, ठीक है। और आठ तारीख यानी कि कल आपका अलॉटमेंट लेटर जारी होगा, तो वो कब कितने बजे जारी होगा, जैसे ही जारी होगा तो आपको हमारे द्वारा अपडेट दे दी जाएगी। मिलते हैं किसी एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय। चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना, साथ में व्हाट्सएप टेली इंस्टा ग्रुप भी ज्वाइन कर लेना, लिंक इन डिस्क्रिप्शन। धन्यवाद।